राजस्व बढ़ा है, जो रेवेन्यू बढ़ा है वो थ्री फोल्ड बढ़ा है पिछले सात सालों में। इन्होंने हर गली मोहल्ले के अंदर दारू के ठेके खुलवा दिए।
मोदी जी हमारा जो सरपरस्त है ना, हमारे मालिक हैं मोदी जी हैं। टेप लगा दो, मैं बोलूंगा कहाँ से। कचरे का कोई मुद्दा नहीं है, कचरा तो आपके घर में भी होता है, मेरे घर में भी होता है। कट्टर ईमानदार, पहले ईमानदारी चलता था, अब लिए लाए कट्टर ईमानदार।
सीधा हम सवाल पे आते हैं सर।
हाँ जी, हाँ जी, ठीक है।
MCD के चुनाव चल रहे हैं, पूरा देश कहीं ना कहीं इस पर नजर डाल रहा है। aam aadmi party लगातार कह रही है कि सबसे भ्रष्ट सरकार जो है ना भाजपा सरकार है, कुछ काम नहीं किया है। क्या कहेंगे इस पर?
एक तो ना सबसे बड़ी बात जो ये नए नए लफ्ज लाते हैं ना, कट्टर ईमानदार, पहले ईमानदारी चलता था, अब लिए लाए कट्टर ईमानदार। और पब्लिक जो है ना बेवकूफ़ नहीं है, सब चीज़ देख रही है कौन ईमानदार है कौन क्या है। आज वो मंत्री भी बैठाए बैठे हैं जो जेल में छः महीने काट रहा है, वो भी मंत्री पद पे, उसे ये नहीं कि इस्तीफा दिलवाए वो। तो ये सारी चीज़ें ना कहने से, कहने और करने का बहुत फ़र्क है उनका। और ये तो गलती है, वो शुरू से आप देख रहे हो, जब वो लाल किले में बैठे थे ना, धरने पे बैठे हुए थे माने अपने
अन्ना हजारे के साथ।
अन्ना हजारे जी के साथ, तो जब इसे देखे उन्होंने कहा मैं राजनीति करने नहीं आया हूँ, मैं सरकार में कोई पद नहीं लूँगा, मैं मतलब गाड़ी नहीं लूँगा, मैं कुछ नहीं लूँगा। छत्तीस बातें कही, आप सबने देखा ही है, आप तो पत्रकार हैं, आपने देखा ही है क्या क्या लिया उसने और आज क्या स्थिति बनी हुई है, चार्टेड विमानों में घूम रहा है वो। तो ये सारी स्थिति उसके कहने और सुनने में बहुत अंतर है। और जहाँ तक ये नया सुर्रा जो छोड़ा है ना कि कचरा मलबा बना दिया, कचरा कूड़ा का पहाड़ बना दिए, तो मैं ये कहना चाहूँगा ये किसी नेता ने नहीं कहा है, उनकी भी तो जिम्मेवारी बढ़ती है। जो पाँच करोड़ की जनता दिल्ली वासियों की, उसकी सरकार के तो वही है ना रखवाले, मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के। खाली वो aam aadmi party को देखने के लिए नहीं, संगठन के नहीं है, वो एक सीट पे बैठे हुए हैं, या तो मुख्यमंत्री से हट जाएं, खाली पार्टी संभाल ले। अब वो पार्टी पहले संभाल रहे हैं, मुख्यमंत्री बाद में। जो पहाड़ बने हुए हैं ना, कचरा के ढेर बने हुए हैं, वो उनकी भी ड्यूटी है। पाँच लाख पाँच करोड़ जनता का कचरा कहाँ जाएगा, उसको प्लानिंग करनी चाहिए थी ना उन्हें। और उस प्लानिंग को लेके अपने आप भी करते और नगर निगम को कहते हैं आप करो, बिजली बनाओ उस पहाड़ से, खाद बनाओ उस पहाड़ से, उसके लिए फंड्स भी देते। उन्होंने कुछ नहीं करा। अब मुद्दा सिर्फ दिखाने के लिए आ गया कि भाई चुनाव चल रहे हैं तो कोई ना कोई मुद्दा पैदा करना है ना। कचरे का कोई मुद्दा नहीं है, कचरा तो आपके घर में भी होता है, मेरे घर में भी होता है, गरीब के घर में जो सड़क पे बैठा है गाड़ी लुआ रहा है उसके घर में भी होता है। कचरा तो होगा होगा, और उसकी प्लानिंग करने की सरकार की ड्यूटी है, दिल्ली सरकार की ड्यूटी है।
वही तो हम वह, वही जब मैं वही कह रहा हूँ, उनका कहना यह है, उनकी पार्टी के जितने मेंबर से हम बात करते हैं वो कहते हैं कि अब MCD जब उनके हाथ में आ जाएगी, इससे पहले MCD थी नहीं, जब MCD हाथ में आ जाएगी तो दिल्ली की सरकार और MCD मिलकर दिल्ली को बना देंगे स्वर्ग।
नहीं, एक तरफ आप फंड रोक दो, एक तरफ मेरा गला गला तो टेप लगा दो, मैं बोलूँगा कहाँ से। तो आपने फंड रोक दिए, करेगी क्या, हाथ पैर बांध दिए MCD के।
तो कहाँ से करेगी? ये नहीं सोचती। हर एक जनता समझ रही है इस बात को कि जानबूझ के इन्होंने MCD को फेल करने के लिए ये सब षड्यंत्र रचे हैं, गए हैं। तो जो प्लानिंग कर रही थी कूड़े के पार्ट डेट लगाने की ड्यूटी खत्म करने की, उसकी पहले बनती है। फंड देते, बिजली घर बनाते, कुछ करते, तो ऐसा कुछ करा नहीं उन्होंने। खाली कहने से कट्टर ईमानदार, कट्टर ईमानदार, और सब देख रहे हैं क्या घोटाला हुआ, शराब का घोटाला हुआ, क्या क्या घोटाले नहीं हुए। टिकटों के लिए आप, आप सामने देख रहे हो, हर एक जनता कह रही है कि भाई हमने इतने पैसे दिए और इतने पैसे दिए। तो सारी बातें कट्टर ईमानदार, वहाँ पे भी पंजाब में भी यही हुआ था टिकटों के लिए। एक बार जो है ना, ये जो प्रभारी बना, जो अब इसका दामाद बनने वाला है, तो वो भी भागा था टिकटों के चक्कर में, उसकी पिटाई होने वाली थी। वो पंजाब से छोड़ के, प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के भागा वो। तो ये सारी बातें दुनिया जानती है। आप इस चीज़ को
मतलब MCD में आप समझ रहे हैं कि कहीं ना कहीं जनता धोखे में नहीं रहेगी,
कोई धोखे में नहीं रहनी, सब समझदार जनता है कोई। और जो मोदी जी है ना, वो प्रैक्टिकल काम दिख रहा है। 24 घंटे में 18 घंटे 20 घंटे काम करते हैं वो, और पूरा विश्व जो आज जान रहा है, पूरा विश्व जान रहा है, मोदी फैक्टर चलने वाला है यहाँ पे भी। मोदी जी हमारा जो सरपरस्त है ना, हमारे मालिक हैं मोदी जी हैं, उनकी दिशा निर्देश पे पार्टी चलती है। तो ये सारी चीज़ें देख रही है कि भाई वो दिवाली कहाँ मनाते हैं। आज पूरा वर्ल्ड उनकी तरफ देख रहा है, मोदी जी की तरफ। आपने जी ट्वेंटी में देख लिया ना उनको। आज अमेरिका का राष्ट्रपति जी जो इतना बड़ा एक संसार की ताकत है, उसका राष्ट्रपति उसको सलाम कर रहा है। तो ये कोई छोटी मोटी बातें नहीं है खाली कहने के लिए कि मोदी जी ने कुछ नहीं करा, मोदी ने ये कर दिया वो कर दिया। तो झूठ बोलने से कुछ नहीं बनता, झूठ सामने आ जाता है।
झूठ बोलने से कुछ नहीं होता, झूठ सामने आ जा, जाता है। तो क्या भाजपा के झूठ सामने आएंगे कि नहीं, या aam aadmi party के झूठ सामने आएंगे?
नहीं, दिल्ली के अंदर जो बड़े बड़े क्लेम कर रही है वो aam aadmi party बड़े बड़े क्लेम कर रही है और दिल्ली की जनता देख रही है क्या करा।
जी जी।
इन्होंने हर गली मोहल्ले के अंदर दारू के ठेके खुलवा दिए।
जी।
दिल्ली के अंदर इतने ज़्यादा क्राइम को इतने इसने दारू के ठेकों से बढ़वा दिया।
जी।
और उन सबको करने वाले कि जब मनीष सिसोदिया के ऊपर शिकंजा कसता है तो वो शिक्षा नीति की बात करते हैं, आबकारी नीति की बात नहीं करते, लोगों को भटकाने की ध्यान भटकाने की बात करते हैं।
जी। जी जी।
जहाँ तक केजरीवाल जी की बात है, वो सुबेरे क्या कहते हैं, शाम को कहते हैं, उसमें कोई कंसिस्टेंसी नहीं है।
जी।
सारे लोग देख रहे हैं कि को क्या कहते हैं और क्या नहीं करते। जैसे हमारे बड़े भाई साहब बता रहे थे, जब उन्होंने चुनाव लड़ा था उन्होंने कहा था मैं सॉरी जब आए थे अन्ना हजारे साहब, मैं राजनीति में नहीं आऊँगा, राजनीति गंदा दलदल, राजनीति में आए।
जी जी। जी।
उन्होंने कहा जब मैं जब मैं चुनाव लड़ूंगा तो उसके बाद सरकार से कोई सुविधा नहीं लूँगा, सारी सुविधाएं ली। उसके बाद उसके बाद ये रोज़ झूठ बोलते रहते हैं और झूठों के कोई पाँव नहीं होते। दिल्ली की पढ़ी लिखी प्रबुद्ध जनता है, सब कुछ समझती है कि ये क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं। और जो अभी नंगा नाच इन्होंने टिकट बेचने के अंदर किया है कि उनको ये गलतफहमी हो गई थी कि दिल्ली की जनता को बिजली पानी मुफ्त के नाम के ऊपर बरगला के वो कर सकते हैं, तो दिल्ली के अंदर आप ये बता दीजिए पिछले सात साल में कौन सा अस्पताल बना, कौन सा कॉलेज बना, कौन सा स्कूल बना, कौन सी सड़क बनाई, कौन सा इन्होंने पुल बनाया।
जी जी।
दिल्ली के अंदर पूरे विकास कार्य रुके पड़े हैं। जहाँ तक जहाँ तक MCD के अंदर की बात है कि MCD ने कुछ काम की कमी रही, वो उसका कारण ये है कि फंड का क्रंच, तेरह हज़ार करोड़ का फंड इन्होंने रोक के रखा, जिसके लिए लगातार उनको डिफरेंट कोर्ट से, हाई कोर्ट से भी डांट पड़ी, सुप्रीम कोर्ट से भी डांट पड़ी। वो ऐसा उन्होंने फंड क्रंच रखा कि they plan to make MCD failure.
मतलब कि आप कह रहे हैं कि MCD को बर्बाद करने का जो काम है वो आप कहीं ना कहीं
योजनाबद्ध तरीके से किया इन्होंने कि MCD को फेल हो, MCD का नाम खराब हो, MCD को फंड को उन्होंने दबा के रखा, जिससे MCD अपना पूरा काम ना कर सके। और दिल्ली के अंदर जो राजस्व बढ़ा है, जो रेवेन्यू बढ़ा है, वो थ्री फोल्ड बढ़ा है पिछले सात सालों में। और उसके अंदर आप देख लीजिए कौन सा प्रगति का काम किया गया हो दिल्ली के अंदर।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये वार्ड नंबर 101 में मौजूद है हम और हमने जाना यहाँ पर कि किसका दबदबा क्यों है और किस तरह aam aadmi party या भाजपा पार्टी एक दूसरे पर आरोप लगा रही है, क्योंकि चुनाव का समय है, आरोप नहीं लगाएंगे तो चुनाव की राजनीति कैसे होगी। खैर, ये आने वाला वक्त बताएगा कि जनता किसको पे बटन दबाकर किसको सपोर्ट करती है। अभी के लिए ये अपडेट और भी अपडेट्स के लिए बने रहे Outhum News के साथ। धन्यवाद।